जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड नहीं है और आप आसान किस्तों पर कोई भी मोबाइल लेना चाहते हैं, जैसे कि महीने का 500 से 700 रुपये तक, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप Amazon पर आधार कार्ड से कोई भी मोबाइल आसान किस्तों पर कैसे ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप सिर्फ 12 महीने का ही EMI प्लान सेलेक्ट कर सकते हैं, मतलब कि आपको 2 साल में पूरा पैसा पे करना पड़ेगा। और यहाँ पर आप जितनी ज़्यादा प्राइस का मोबाइल लोगे उतनी ही ज़्यादा आपको EMI देनी पड़ेगी। इसके लिए आपके पास अपडेट आधार कार्ड होना ज़रूरी है, मतलब कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। अगर बात करें EMI की, तो मान लो अगर आप बीस हज़ार का मोबाइल या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम लेते हैं तो आपको लगभग हज़ार रुपये से बारह सौ रुपये तक EMI पड़ने वाला है। इससे थोड़ा ऊपर नीचे भी हो सकता है। Amazon पर आधार कार्ड से आसान किस्तों पर मोबाइल कैसे लें, इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये चैनल का एनालिटिक्स है जो कि बता रहे हैं कि इस चैनल को सिर्फ दो परसेंट लोग ही सब्सक्राइब करते हैं, बाकी अट्ठानवे परसेंट लोग वीडियो तो रेगुलर देखते हैं बट चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों, चैनल को अभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है Amazon की ऑफिशियल वेबसाइट पर। जैसे आप Amazon की ऑफिशियल वेबसाइट पर आओगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत सारे प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाएंगे, अलग अलग ब्रांड के मोबाइल आपको देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले आप जो भी ब्रांड का मोबाइल लेना चाहते हैं उसको यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पर मैं एक मोबाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ, रेडमी नोट टेन। इस पर आपको क्लिक कर लेना है। आप कौन सा भी मोबाइल सेलेक्ट कर सकते हैं जो बीस हज़ार के अंदर अंदर हो, तो आपको जो है EMI भी लगभग हज़ार से बारह सौ रुपये के अंदर पड़ेगी। जैसे आप सेलेक्ट करोगे उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप ये मोबाइल सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपको कोटक के क्रेडिट कार्ड से पंद्रह सौ रुपये तक का जो है EMI कैशबैक मिलने वाला है। अगर आप कोटक का क्रेडिट कार्ड यूज करते हैं तो आपको पंद्रह सौ रुपये तक का कैशबैक आपको मिल जाएगा। कोटक का क्रेडिट कार्ड कैसे बनाना है, इसके लिए एक वीडियो मेरे चैनल पर बनी हुई है। अगर आपकी उम्र बीस साल से ऊपर है तो आप आसानी से जो है कोटक का क्रेडिट कार्ड बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मोबाइल की प्राइस साढ़े तेरह हज़ार रुपये है। और जो भी आप मोबाइल चूज कर लेते हैं उसके सबसे पहले आपको फीचर्स देख लेने हैं, कौन कौन से फीचर्स है, और उसके बाद सिंपल सा आपको यहाँ पर बाय now पर क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स बाय now पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। अगला जो ऑप्शन आएगा यहाँ पर आपको पेमेंट वाला ऑप्शन आएगा, मतलब कि आप पेमेंट किस टाइप से करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड से करना चाहते हैं या फिर आप पे ऑन डिलीवरी करना चाहते हैं या फिर आप अपने बैंक से करना चाहते हैं, जैसे भी करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। मान लो अगर आपके पास ना तो क्रेडिट कार्ड है ना आपके बैंक में बैलेंस है, तो आप इस मोबाइल को कैसे परचेज़ करेंगे? तो फ्रेंड्स, इसके लिए कहीं ना कहीं आपको मोबाइल के लिए लोन की आवश्यकता पड़ेगी।
मोबाइल के लिए लोन कैसे लेना है उसके लिए मैंने आपको एक वीडियो इसी के अंदर अटैच किया हुआ है, तो आप वो वीडियो पूरा देखोगे तो आपको आसानी से समझ में आ जाएगी आ जाएगा कि आपको लोन मोबाइल के लिए कैसे मिलेगा और उसमें आपको EMI कैसे भरना है। यहाँ पर सिर्फ आपको आधार कार्ड और पैन कार्ड ही लगेगा, आपका और डॉक्यूमेंट कोई भी नहीं लगने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, आपको मैं स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। उस एप्लीकेशन का नाम है बैंक साथी। जैसे कि आप नाम से पता चल जाता है कि यहाँ पर आपको लोन जो है आसानी से मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। हालांकि मोबाइल नंबर अपने आप ही अटैच हो जाएगा, अगर नहीं होता है तो आपको जो है बाई एन की कीबोर्ड की मदद से आपको लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद सिंपल सा आपको जो है यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगी, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डालना है। ध्यान रखें फ्रेंड्स, ये मोबाइल नंबर आपका आधार कार्ड से लिंक होना ज़रूरी नहीं है। जो अगला स्टेप बताऊंगा वहाँ पर आपको जो अपना मोबाइल नंबर आधार कार्ड से लिंक होना ज़रूरी है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी प्रोफाइल को कंप्लीट करना होता है। तो सबसे पहले आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है, उसके बाद लास्ट नेम, अपनी ईमेल आईडी और उसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड नंबर डालना है और नीचे आपको रेफरल कोड नंबर डालना है। अगर आप रेफरल कोड नंबर नहीं डालते हैं तो आपको सिंपल सा यहाँ पर आपको EMI में कोई भी यहाँ पर छूट नहीं मिलने वाली है। तो सबसे पहले रेफरल कोड डाल देना और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर प्रोफाइल को यहाँ पर पूरी भर दी है। फॉर्म को भरने के बाद सिंपल सा आपको जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं इस एप्लीकेशन का इंटरफेस कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। तो अब आपको लोन कैसे लेना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको है नीचे की ओर स्क्रॉल कर देना है। जैसे आप नीचे की ओर स्क्रॉल करोगे तो यहाँ पर आपके सामने देखने को मिल जाएगा प्रोडक्ट वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, लोन वाला और क्रेडिट कार्ड वाला। अब आपको लोन के लिए अप्लाई करना है तो सिंपल सा आपको जो है लोन वाले ऑप्शन में चले जाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ऐड लीड पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर लोन सबसे पहला ऊपर है, इस पर आपको जो एक बार के लिए क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो अब यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है जो आपका आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, मतलब कस्टमर वेरिफिकेशन खुद को अपना कस्टमर बनाना पड़ेगा। सिंपल सा आपको जो अपना आधार कार्ड से लिंक मोबाइल नंबर यहाँ यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर डाल देते हैं, उसके बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको जो है कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पर आपको अपनी सारी डिटेल्स फिल कर देती है। सबसे पहले आपको अपना नाम डालना है, उसके बाद आपके मोबाइल नंबर आ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एड्रेस जो स्टेट है वो यहाँ पर आपको डालना पड़ेगा। डेट ऑफ बर्थ आपको जो है सेलेक्ट करनी पड़ेगी। डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे पिन कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पिन कोड लगाने के बाद यहाँ पर आपको स्टेट सेलेक्ट करना कर देना है और स्टेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जिस आप सिटी में रहते हैं उस सिटी को यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं ये सारी एक बार जानकारी भर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको अगला प्रोसेस बता देता हूँ।
तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर सारी जानकारी जो है भर दी है। सारी जानकारी भरने के बाद सिंपल सा आपको जो है नीचे कंटिन्यू पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप कंटिन्यू पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एग्जिस्टिंग लोन डिटेल्स आपको लगाना पड़ेगा। मतलब यहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि आपने पहले कितना लोन ले रखा है, लेकिन आपको पहले वाला लोन कुछ नहीं बताना है। आपको सिंपल से यहाँ पर आप मोबाइल के लिए कितना लोन लेना चाहते हैं उस राशि को यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद नीचे आपको ईएमआई डालना है, मतलब आप कितनी ईएमआई सेलेक्ट करना चाहते हैं। यहाँ पर जो आप ईएमआई सेलेक्ट करोगे उसको यहाँ पर आपको ईएमआई की कोई वैल्यू नहीं होगी, क्योंकि जब आपका लोन अप्रूव हो जाएगा तो अलग से आपको जो है ईएमआई वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो सिंपल सा यहाँ पर आपको अभी टेम्परेरी के लिए डाल देना है। उसके बाद सिंपल सा आपको अगला नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपनी इनकम डिटेल्स डालनी होगी। सबसे पहले आपको यहाँ पर monthly salary, company name, designation, मतलब यहाँ पर आपको सबसे पहले महीने की कितनी सैलरी मिलती है, फिर आपको कंपनी का नाम और फिर उस कंपनी में आप कौन से पोस्ट पर काम करते हैं वो डालना है, और कंपनी में आप कब से काम कर रहे हैं वो डालना है। बाकी यहाँ पर आपको जानकारी दे रखी है वो यहाँ पर आपको भर देनी, ज़्यादा जानकारी आपको नहीं दे रखी है। तो सिंपल सा मैंने ये सारी जानकारी भर दी है। जानकारी भरने के बाद सिंपल सा आपको जो यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। जैसे फ्रेंड्स यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपकी जो यहाँ पर एप्लीकेशन है वो सिंपल सा सबमिट हो चुकी है। अब आपको विद इन चौबीस घंटे के अंदर जो है इस कंपनी की तरफ से आपको कॉल आ जाता है। जो आपने दूसरा मोबाइल नंबर दिया था, जो आपके आधार कार्ड से लिंक था, उस मोबाइल नंबर पर आपको कॉल आ जाता है। लेकिन फ्रेंड्स ये स्टेप करने से पहले आपको एक स्टेप करना पड़ेगा। वो हालांकि मैं स्टेप करना आपको भूला यानी कि भूल गया, अब यहाँ पर आपको वो स्टेप करना पड़ेगा। तो वो कौन सा स्टेप, मतलब आपको जैसे आपका लोन अप्रूव हो जाता है तो आपको ईएमआई कैसे देना पड़ेगा, तो उसके लिए यहाँ पर सिंपल से आपको चले जाना है प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे लास्ट में आपको जो है प्रोफाइल वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इसी प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर आपको जो यहाँ पर केवाईसी अपलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा और आपको ईएमआई कैसे देना है उसके लिए आपको यहाँ पर बैंक डिटेल्स को ऐड करना पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको जो है प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही प्रोफाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स डालनी है, उसके बाद बैंक डिटेल्स डालनी है। बैंक डिटेल्स में सबसे पहले आपको अपना बैंक डिटेल बैंक जो है वो सेलेक्ट कर देना। उसके बाद आपको अपना नाम सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड डालकर नीचे आपको चेक, अगर आपके पास चेक है तो चेक कर देना है, अगर आपके पास पासबुक है तो पासबुक का पेज प्रिंट करके सिंपल सा यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको सबमिट कर लेना है। सबमिट करने के बाद आपको सबसे नीचे केवाईसी डॉक्यूमेंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको केवाईसी कंप्लीट करवानी पड़ती है जब भी आपका जो है लोन अप्रूव होता है। तो मैंने आपको शुरुआत में नहीं बताया था, लेकिन मैं आपको अभी बता देता हूँ। सबसे पहले आपको केवाईसी कंप्लीट करवानी है। यहाँ पर आप एड्रेस में आप अपना आधार कार्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आधार कार्ड के जो आगे और पीछे वाली दोनों कॉपी यहाँ पर आपको अपलोड करनी पड़ेगी। उसके बाद सिंपल से आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और नीचे आपको जीएसटी नंबर देखने को मिल जाएगा। ये नंबर तब डालना है जब आप बिजनेस लोन के लिए अप्लाई करते हैं। अभी आपके पास जीएसटी नंबर नहीं होगा तो आपको सिंपल सा ये नहीं डालना। उसके बाद सिंपल सा यहाँ पर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे तो आपकी जो यहाँ पर केवाईसी है कंप्लीट हो जाएगी।
और ये सारे डॉक्यूमेंट कंप्लीट होने के बाद विद इन चौबीस घंटे के अंदर आपको जो है इस कंपनी के द्वारा कॉल किया जाएगा और सारी जो जानकारी आपसे मांगी जाती है वो आपको जानकारी उन कंपनी के साथ शेयर करनी पड़ती है। तो आपका जो लोन वो आसानी से अप्रूव हो जाता है। और यहाँ पर आपको हर महीने की दो तारीख को ईएमआई देना पड़ता है, तो आप अपने बैंक के अंदर दो तारीख का ईएमआई कंप्लीट करके रखें ताकि आपको आगे कोई भी मतलब खतरा वगैरह मतलब कोई भी परेशानी वगैरह ना हो। तो I hope ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।